नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत कुमार आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sahosoft solutions पर, और आप देख रहे हैं हमारा sql server का फुल ट्रेनिंग सीरीज। दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने ये देखा कि what is database, means कि database क्या होता है, हमें क्यों नीड होती है database की, इन सारे चीज़ों को हमने डिटेल्स में डिस्कस किया और देखा हमने। और दोस्तों, आज जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे कि DBMS क्या होता है, database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, राइट। दोस्तों, अगर आपने मेरे पहले वीडियो को नहीं देखा है तो उसे आप ज़रूर देख लें, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि database क्या होता है। उसके बाद आपको समझ में आएगा कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उसको देख लें, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको ज़रूर देख लें। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं इस वीडियो tutorial को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली इसे आप सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन पर क्लिक कर लें, ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। दोस्तों, database मैनेजमेंट सिस्टम समझने से पहले हमें कुछ चीज़ें जो फाइल हैंडलिंग की होती है तो उसको देखना चाहिए, तब हमें अच्छे से समझ में आएगा कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, राइट। तो दोस्तों, इस डायग्राम में आपको दिख रहा है कि एक यूजर इंटरफेस है। दोस्तों, सपोज करते हैं कोई हमारा एक एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर है, उसमें क्या क्या होता है, तो आप उस, आपका उसमें होता है कि यूजर इंटरफेस। किसी भी सॉफ्टवेयर में यूजर इंटरफेस जरूर होता है। अगर हम बात करते हैं होटल मैनेजमेंट की, लाइब्रेरी मैनेजमेंट की या किसी भी सॉफ्टवेयर की, तो उसमें जो सॉफ्टवेयर चलाते हैं, जो फ्रंट एंड पे दिखता है वही यूजर इंटरफेस होता है। हर सॉफ्टवेयर का एक यूजर यूजर इंटरफेस होता ही है, जिसके थ्रू यूजर उस सॉफ्टवेयर से इंटरेक्ट करता है, कुछ डेटा इनपुट करता है, सबमिट करता है या उस डे, कुछ डेटा को एक्सट्रैक्ट करता है, शो करता है, राइट। तो एक पार्ट तो हो गया आपका यूजर इंटरफेस। दूसरा पार्ट आपका होता है डेटा प्रोसेसिंग का, राइट। मतलब कि उस सॉफ्टवेयर का दूसरा पार्ट आपका डेटा प्रोसेसिंग होता है, जिसमें हम उस लॉजिक को लिखते हैं जिससे हम डेटा को मैनिपुलेट करते हैं, एडिट करते हैं, अपडेट करते हैं, डिलीट करते हैं। उन सारी चीज़ों को हम डेटा प्रोसेसिंग वाले पार्ट में लिखते हैं, राइट। मीन्स कि अगर हम बात करते हैं लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम की, तो हमारे यूजर इंटरफेस पर लाइब्रेरियन जो बैठता है वो देखता है कोई सॉफ्टवेयर इशू, सॉफ्टवेयर से कोई बुक इशू कर दिया। अगर कोई बंदा फिर उस बुक को रिटर्न करने आता है तो उस बुक से रिलेटेड फाइन कितने लगे हैं, कब ले गया था, या फिर उसको लेने के बाद अपडेट कर देगा कि हमारा बुक आ चुका है। इन सारी चीज़ों को कहाँ मैनेज होता है, डेटा प्रोसेसिंग वाले पार्ट में। मीन्स कि जैसे ही कुछ फाइन कैलकुलेट करता है तो उस फाइन कैलकुलेट करने का जो लॉजिक लिखा हुआ है डेटा प्रोसेसिंग वाले पार्ट में लिखा हुआ है। फिर या बुक को उसने इशू करने के बाद जो डेटा अपडेट किया, वो सारे चीज़ें हमारे डेटा प्रोसेसिंग वाले पार्ट में लिखा हुआ रहता है। उसके बाद बात आती है दोस्तों, ये तो हमारे सॉफ्टवेयर का पार्ट हो गया, user interface, data processing, right. तो अगर हमारा डेटा, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने ये देखा कि अगर हमें किसी डेटा को लॉन्ग टर्म के लिए रखना होता है तो हम क्या करते हैं, उसको अपने हार्ड डिस्क में सेकेंडरी स्टोरेज में जाकर सेव कर देते हैं, रख लेते हैं। तो मीन्स कि अगर हमें यहाँ पर डेटा प्रोसेसिंग के बाद उस डेटा को अगर हमें लॉन्ग टर्म के लिए रखना होता है हार्ड डिस्क में, तो हम क्या करते हैं, उस डेटा को हार्ड डिस्क में ले आकर सेव कर लेते हैं, रख लेते हैं। तो मीन्स कि वहाँ पर हमें ऐसा प्रोग्राम भी लिखना होता है जो हमारे फाइल को, और अब हमको ये पता है कि जो डेटा हमारे हार्ड डिस्क में जाता है किसी न किसी फाइल में जाकर रिकॉर्ड होता है, सेव होता है। तो मीन्स कि हमें उस फाइल को सेव करने के लिए या फिर एक्सट्रैक्ट करने के लिए कोई ना कोई प्रोग्राम लिखना होता है फाइल हैंडलिंग का, जो कि हमारे डेट हार्ड डिस्क में डेटा को रखता है, निकालता है, उसको मैनेज करता है। तो वो फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम होता है, राइट। तो हमारे सॉफ्टवेयर में फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम की भी ज़रूरत होती है अगर हमें उस डेटा को लॉन्ग टर्म के लिए हार्ड डिस्क में रखना होता है, राइट। तो इसमें अगर आप देख रहे हैं डायग्राम में, तो सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर कुछ बहुत सारे फाइल्स पड़े हैं। तो अगर एक बंच ऑफ फाइल्स की बात करें, कलेक्शन ऑफ फाइल्स की, तो उसी को तो हम database बोलते हैं, राइट। तो अगर पहला वाला अगर इस, इसको हम मान लेते हैं कि ये हमारा अगर लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम का database है, तो फाइल हैंडलिंग के थ्रू ही हम डेटा को क्या करेंगे, इसमें database में रखेंगे, right. Database is the collection of files, right. इस फाइल्स में हम लाकर रखेंगे, या फिर हमें अगली बार अगर हमें किसी बुक्स का या किसी भी आइटम का रिकॉर्ड अगर एक्सट्रैक्ट करना हो तो फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम के थ्रू ही हम उस डेटा रिकॉर्ड को, डेटा को database से एक्सट्रैक्ट करेंगे और फिर डेटा प्रोसेसिंग के लिए भेजेंगे और फिर उसके बाद यूजर इंटरफेस पर उसको शो कर देंगे, राइट। तो मीन्स कि ये हमारा फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम हमें मैंडेटरी होता है अगर हमें database को लॉन्ग टर्म के लिए रखना होता है database में डेटा को, राइट। तो दोस्तों ये बात होती है कि file need files need to be handled by set of programs, जिसे हम फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स बोलते हैं, राइट। दोस्तों आपको ये चीज़ तो इतना पार्ट तो समझ में आ ही गया कि हमारे किसी भी सॉफ्टवेयर के लिए जो सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर होता है उसके लिए डेटा मैंडेटरी होता है और उसके लिए क्या होता है कि डेटा प्रोसेसिंग होता है। अगर लॉन्ग टर्म के लिए रखना होता है तो फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स के थ्रू उसको हम हार्ड डिस्क में रख लेते हैं, जो कि सेकेंडरी स्टोरेज होता है।
अब बात आती है कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या है। इतना चीज़ समझने के बाद अब आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं। आपने यहाँ देखा कि यूजर इंटरफेस होता है, उसमें हमने डेटा यूजर डेटा इनपुट किया या फिर डेटा शो किया, उसके बाद डेटा प्रोसेसिंग होता है, उसके बाद डेटा को हमें जब लॉन्ग टर्म के लिए रखना होता है तो फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स के थ्रू हम database में रख लेते हैं। या फिर दोस्तों ये फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स का मतलब यही नहीं होता है कि केवल database में वो डेटा को रख रहा है, डेटा को मैनिपुलेट करने के लिए एक्सट्रैक्ट भी करता है। मीन्स कि आपके database में जितने डेटा है उसको ये मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास होती है, फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स के पास। तो अब बात करते हैं कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या है, राइट। मीन्स कि दोस्तों कि database क्या होता है, database मैनेजमेंट सिस्टम कि D B M S ये database मैनेजमेंट सिस्टम ये तो सिंपल टर्म हो गया। अगर बात करते हैं database management system is software for creating and managing database, right. Means कि दोस्तों जो database मैनेजमेंट सिस्टम है एक सॉफ्टवेयर है जो कि हमारे database को मैनेज करता है। मीन्स कि हमारे database के डेटा को वो मैनेज करता है, उसको एक्सट्रैक्ट करता है, उसको मैनिपुलेट करता है, उसमें इंसर्ट करता है, डिलीट करता है फाइल्स को। मीन्स कि दोस्तों फाइल हैंडलिंग सॉफ्टवेयर की जो बात हम कर रहे थे, प्रोग्राम्स की बात कर रहे थे, वही तो होता है हमारा database मैनेजमेंट सिस्टम। आप यहाँ पर देखें फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स मीन्स कि ये क्या करता है कि हमारे database में फाइल्स को इंसर्ट करता है, फाइल्स में डेटा को डिलीट करता है, मैनिपुलेट करता है, एक्सट्रैक्ट करता है। तो यही इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है कि हमारे database को मैनेज करता है, राइट। तो वही चीज हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं कि database management system is software for creating and managing database, right. Means कि database provide user and programmers with a systematic way to create, retrieve and update and manage the data, right. मतलब कि database मैनेजमेंट सिस्टम कुछ नहीं है, एक सॉफ्टवेयर है जो कि हमारे database को मैनेज करता है, मीन्स उसके फाइल्स को हैंडल करता है। आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स है वही हमारा database मैनेजमेंट सिस्टम है, राइट। तो दोस्तों बात करते हैं कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या करता है। मीन्स कि दोस्तों डेटा हैंडलिंग प्रोग्राम्स जो कि D B M S होता है, database मैनेजमेंट सिस्टम होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है, वो हमारे फाइल्स को जो कि database के पार्ट होते हैं, database में जो होते हैं, उसको मैनेज करता है। मीन्स कि डिलीट, इंसर्ट, अपडेट और उसको मैनेज करना किसका काम होता है, database मैनेजमेंट सिस्टम को। मीन्स कि database management system is a software, एक सॉफ्टवेयर है, राइट। तो बात करते हैं एक सिनेरियो की। अगर हमारे पास दोस्तों कोई लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम का एक database है, उसमें हमने एक आइटम को, बुक जो होता है आइटम, उसको हमने इंसर्ट किया। फिर कुछ दिनों बाद हमने जरूरत हुआ कि उस बुक को हमने लाइब्रेरी ने क्या किया, उसको डिलीट कर दिया, राइट। तो अब बात आती है कि जैसे डिलीट कर दिया और वो बुक कहीं किसी ना किसी को इशू हो चुका है, तो वो तो अगर अगली बार वो बंदा उस बुक को रिटर्न करने आता है तो फिर लाइब्रेरी चेक लाइब्रेरियन चेक करेगा सॉफ्टवेयर में, तो दिखेगा कि तो बुक हमारे यहाँ का है ही नहीं, क्योंकि वो तो आइटम में पड़ा ही नहीं है। तो अब बात आती है कि ये इस चीज़ को हैंडल करना बहुत डिफिकल्ट होता है अगर नॉर्मल वे में हैंडल करें तो, राइट। तो उसके लिए जो ये हमारा D B M S जो होता है उस तरीके का प्रोग्राम लिखा हुआ रहता है इसमें, जो कि उस चीज़ को हैंडल करता है कि मीन्स कि अगर ये किसी चीज किसी को इशू किया हुआ है तो उसको डिलीट ही नहीं करने देगा, अगर डिलीट होता है तो उसका कोई अलग से फाइल बना के रखेगा। इन सारी चीज़ों को हैंडल करता है हमारा database मैनेजमेंट सिस्टम। दोस्तों database मैनेजमेंट सिस्टम ये ज़रूरी नहीं कि आप फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स जो होता है, database मैनेजमेंट सिस्टम का जो सॉफ्टवेयर होता है आप खुद आप लिखें, ये अलग से भी अवेलेबल होते हैं। जैसा कि आप बात करते हैं sql server की, ओरेकल हुआ, ये सारे चीज database मैनेजमेंट सिस्टम होते हैं। ये आपके सॉफ्टवेयर से इंटीग्रेट हो जाते हैं। जैसे मान लो दोस्तों कि हमारा यूजर इंटरफेस हुआ, डेटा प्रोसेसिंग हुआ, इसके बाद इसके फाइल हैंडलिंग प्रोग्राम्स के जगह पर हमने sql server को रख लिया। तो अब sql server का रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाएगा कि आपके डेटा को database में मैनेज करना, राइट। अब यहाँ पर बात आती है कि डेटा प्रोसेसिंग के बाद हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो sql से कम्युनिकेट करेगा। अब database जो हार्ड डिस्क है आप उससे कम्युनिकेट नहीं करेगा, उससे कम्युनिकेट कौन करेगा, sql server जो होगा, ओरेकल हुआ, ये सारा ये जो है database मैनेजमेंट सिस्टम वो इंटरेक्ट करेगा। अब आपको अपना इंफॉर्मेशन केवल sql server को पहुंचाना होगा, जो कि sql के थ्रू हम पहुंचा सकते हैं, structured query language, right. Means कि आप कोई क्वेरी लिखकर आप sql server तक पहुंचा सकते हैं, वो उसको मैनेज करेगा, राइट। मीन्स कि अब बात आती है कि हम यहाँ पर database मैनेजमेंट सिस्टम के जगह पर आप ओरेकल या sql server, Mysql, ये सारे चीज़ें आप यूज कर सकते हैं। तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, राइट। तो दोस्तों फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन हो कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि मैं आपके उस कंफ्यूजन को दूर कर सकूं अगले वीडियो में। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much दोस्तों।